नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चार नवंबर सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। विकास के लिए उपचुनाव में कड़ी से कड़ी जोड़े, मदन राठौड़ ने कहा विरोधी मानसिकता वाला व्यक्ति जीतेगा तो काम कर ही नहीं पाएगा। दिल्ली चुनाव से पहले bjp को एक और झटका, बड़े नेता ने थामा आपका दामन, मनीष सिसोदिया बोले स्वागत है। बीकानेर मंडल में नए सीनियर डीसीएम होंगे भूपेश यादव। राजस्थान में टिड्डियों के हमले का खतरा, इटली से आई टीम ने सर्वे के बाद किया अलर्ट। सलूम्बर में कॉल गर्ल के नाम पर धोखाधड़ी करने वाले तीन जने गिरफ्तार। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। राजस्थान में होने वाले विधानसभा उपचुनावों को लेकर bjp प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़ ने विकास के लिए कड़ी से कड़ी जोड़ने की अपील की है। राठौड़ ने कहा, प्रदेश में bjp की सरकार है, केंद्र में bjp की सरकार है, ऐसे में अगर एक मानसिकता का व्यक्ति जीत कर जाएगा तो क्षेत्र का विकास करा पाएगा। मदन राठौड़ bjp ऑफिस में बोल रहे थे। वहां आज कई नेताओं ने congress छोड़कर bjp ज्वाइन की है। उन्होंने कहा, अगर विरोधी मानसिकता का व्यक्ति जीत गया तो वह संकोच करेगा कि नेतृत्व से संपर्क करे या नहीं करे, उन्हें काम बताएं या नहीं बताएं, मेरा बताया काम माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, उनके मन में यह संकोच रहेगा, वह काम करवा नहीं पाएगा। राठौड़ ने कहा, जनता को अपने क्षेत्र में विकास चाहिए, इसलिए हमें उम्मीद है कि जनता विकास के नाम पर भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ेगी। विकास के लिए हम कड़ी से कड़ी जोड़ें, इसलिए हम उपचुनाव की सातों सीटें जीतेंगे। दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले नेताओं के दल बदलने का दौर शुरू हो गया है। ताजा मामला में लक्ष्मी नगर सीट से दिल्ली bjp के नेता बीबी त्यागी ने सोमवार को पार्टी को बड़ा झटका देते हुए आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए। दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और आप विधायक दुर्गेश पाठक ने उन्हें आम आदमी पार्टी की सदस्यता दिलाई है। बता दें कि बीबी त्यागी भाजपा से निगम पार्षद रह चुके हैं और लक्ष्मी नगर सीट से विधायक का चुनाव भी लड़ चुके हैं। उत्तर पश्चिमी रेलवे के बीकानेर मंडल में सीनियर डीसीएम पद पर भूपेश यादव को लगाया गया है। यादव को जितेंद्र शर्मा के स्थान पर लगाया गया है। शर्मा इकतीस अक्टूबर को बीकानेर मंडल के सीनियर डीसीएम पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। Bhupesh Yadav SS, IRTS, GOM, IRTAS, DOM, AII पद से पदोन्नत होकर आए हैं। जोधपुर ईरान से पाकिस्तान और वहां से भारत होकर आने वाली टिड्डियां राजस्थान के सीमावर्ती जिलों में उगने वाले चार पौधों केर, खोखरू, दूधी, बुई को खाने यहां आती है। इटली से आई टीम ने इन टिड्डियों का पसंदीदा भोजन बताया है। इन पौधों में कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। राजस्थान के बॉर्डर के 2500 मीटर के इलाके में टीम ने टिड्डियों के व्यवहार, आहार और भारत में आने वाली संभावनाओं पर सर्वे किया। एक्सपर्ट्स ने दावा किया है कि अगले छह महीनों में टिड्डियों का खतरा नहीं है। इस समय यमन और मोरक्को में टिड्डी प्रजनन हुआ है। ऐसे में तीन जिलों जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर में अलर्ट बताया गया है। सलूम्बर थाना पुलिस ने एस्कॉर्ट सर्विस और कॉल गर्ल के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने के मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार करते हुए एक नाबालिग को डिटेन किया है। आरोपियों से छह मोबाइल और सात सिम कार्ड जब्त किए हैं। पुलिस ने बताया कि गणेश घाटी पर नाकाबंदी के दौरान यह कार्रवाई की गई। वाहनों की चेकिंग के दौरान एक बिना नंबरी बोलेरो गाड़ी को रुकवाया गया। चेकिंग के दौरान तीन युवक मोबाइल छिपाने लगे और घबराने लगे।
शंका होने पर उनके मोबाइल चेक किए गए, जिसमें पता लगा कि अनजान कई नंबरों से एस्कॉर्ट सर्विस के नाम पर लड़कियां उपलब्ध कराने के नाम पर चैटिंग का पता लगा। वे सोशल मीडिया पर लड़की की फेक आईडी बनाकर विज्ञापन देते थे। आईडी पर ग्राहकों के मोबाइल नंबर लिए जाते और उन्हें लड़कियों के फोटो भेजकर समय और रेट तय की जाती। टोंक जिले की डिग्गी थाना पुलिस ने दो पिकअप के ड्राइवरों से एक लाख एक हजार रुपए बरामद किए। यह कार्रवाई देवली उनियारा में विधानसभा उपचुनाव 2024 के आदर्श प्रचार संहिता के मद्देनजर की जा रही नाकाबंदी के दौरान बीती देर रात की गई। बाड़मेर जिले के धोरी मन्ना कस्बे में हार्डवेयर की दुकान में बीती रात देर रात अचानक आग लग गई। कुछ मिनटों में आग ने विकराल रूप ले लिया। जानकारी मिलने पर धोरी मन्ना पुलिस मय जाब्ता मौके पर पहुंची। बाड़मेर और आरजीटी से फायर ब्रिगेड को बुलाया गया। जेसीबी मशीन में फायर ब्रिगेड करीब छह घंटे की मशक्कत के बाद आग पर कुछ हद तक काबू पा लिया, लेकिन आग की लपटें दुकान के अंदर से रुक रुक कर निकल रही थी। लगातार आरजीटी कंपनी के फायरमैन, सिविल डिफेंस और स्थानीय लोग पूर्णतः कंट्रोल करने में जुटे हुए हैं। आगजनी से एक से डेढ़ करोड़ रुपए का नुकसान अनुमान लगाया जा रहा है। प्रारंभिक जांच में आग शॉर्ट सर्किट से लगना सामने आया है। राजस्थान में sriganganagar जिले के श्रीकरणपुर के नग्गी इलाके में बीएसएफ ने सीमा पार कर भारतीय सीमा में घुसने का प्रयास कर रहे पाकिस्तानी युवक को गिरफ्तार किया है। युवक जीरो लाइन क्रॉस करके भारतीय सीमा क्षेत्र में आ गया था, हालांकि उसके फेंसिंग क्रॉस नहीं की थी। बीएसएफ ने उसे ललकारा तो वह वहीं रुक गया। इस पर उसे पकड़कर बीएसएफ पोस्ट पर लाया गया। युवक को एक नवंबर को पकड़ा गया था। बीएसएफ ने पूछताछ के बाद अब घटना की जानकारी पुलिस को दी। यह युवक अभी अपने बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता रहा है। नागौर के पूर्व congress जिला अध्यक्ष सुखबीर सिंह चौधरी ने भाजपा ज्वाइन कर ली है। सुखबीर सिंह चौधरी नागौर जिला बीसूका के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। नागौर जिला परिषद के सदस्य भी रहे। जयपुर में भाजपा प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़ की मौजूदगी में उनके साथ लादूराम गुर्जर, मनमोहन चौधरी, विजेंद्र बसवाना, भीम सिंह गौड़, तेजराम चौधरी, श्रवण चौधरी, अमृता राव, आदूराम मेघा ने भी bjp ज्वाइन की है। इस मौके पर bjp प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़ ने कहा कि congress की रीति नीति से मोहभंग हो चुका है। bjp से प्रभावित होकर नेता congress को छोड़ bjp में आ रहे हैं। राजस्थान में दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में पिचहत्तर फीसदी या इससे अधिक अंक हासिल करने वाली राज्य की तीन लाख उनतालीस हजार बालिकाओं को गार्गी और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार से नवाजा जाएगा। बालिका शिक्षा फाउंडेशन ने पात्र बालिकाओं के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि तीस नवंबर निर्धारित है। बीकानेर में गुरु नानक देव के पाँच सौ पचपनवें जन्मोत्सव पर सिख समाज की ओर से तक शहर के हर गली मोहल्ले में प्रभात फेरी निकाली जा रही है। प्रभात फेरी में बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हो रहे हैं। सत्रह अक्टूबर से शुरू हुई प्रभात फेरी तेरह नवंबर तक रोजाना निकाली जाएगी। गुरुद्वारा श्री गुरु नानक दरबार लालगढ़ के अध्यक्ष बलविंदर सिंह गिल ने बताया कि पंद्रह नवंबर को गुरु नानक जयंती मनाई जाएगी। इस दिन शहर के गुरुद्वारों में कार्यक्रम होंगे।
राजस्थान के शिक्षा विभाग से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। सरकारी स्कूल में पढ़ रही छात्राओं को दी जाने वाली साइकिलों का कलर फिर बदल गया है। भाजपा सरकार के शासनकाल में बालिकाओं को इस पर ब्लैक नहीं बल्कि ऑरेंज कलर की साइकिल मिलेगी। एसपी कावेंद्र सिंह सागर ने आदेश जारी कर छतरगढ़ थाने में एसआई भजन लाल, पूगल से एसआई पवन कुमार और नापासर पुलिस थाने में एसआई लक्ष्मण सुथार को एसएचओ लगाया है। तीनों थाने में तैनात पूर्व एसएचओ संदीप धर्मेंद्र व जसवीर को प्रशासनिक आधार पर पुलिस लाइन भेजा गया है। पुगल थाना इंस्पेक्टर रैंक का है, लेकिन फ़िलहाल वहाँ एसआई को एसएचओ लगाया गया है। दीपावली के बाद राजस्थान के कई शहरों में प्रदूषण खतरनाक स्तर पर पहुँच गया है। ताज़ा रिपोर्ट्स के अनुसार राज्य के तीन शहर प्रदूषण के मामले में देश में शीर्ष दस में शामिल हो गए हैं। इसमें sriganganagar ने प्रदूषण के मामले में दूसरा स्थान प्राप्त किया है, जबकि भरतपुर और हनुमानगढ़ भी सूची में है। इन शहरों में हवा बेहद खराब श्रेणी में पहुँच चुकी है। बीकानेर में अंत्योदय नगर के श्री राम मंदिर में कार्तिक मास पर सर्जन सुखाय एवं मनोरथ पूर्ण के लिए 6 से 12 नवंबर तक श्रीमद् भागवत कथा महोत्सव होगा। आयोजन से जुड़े नंद किशोर गर्ग ने बताया कि कथा का वाचन मरु नायक व्यासपीठाधीश्वर पंडित भाई श्री करेंगे। कथा का समय दोपहर सवा दो से शाम सवा छह बजे तक रहेगा। कलश यात्रा 6 नवंबर को सुबह सवा नौ बजे से प्रारंभ होकर पूरे क्षेत्र की परिक्रमा करके कथा स्थल तक पहुंचेगी। फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे बड़ी खबरों के साथ।